Acceleration के टाइप्स को डिस्कस कर रहे थे। Acceleration के हमने यूनिफॉर्म Acceleration, इंस्टेंटेनियस Acceleration, इन दोनों को हमने क्या कर लिया, डिस्कस कर लिया था। तो अब किसकी बारी है, एवरेज Acceleration की बारी है और साथ में पॉजिटिव Acceleration, नेगेटिव Acceleration, ये तो ऑलमोस्ट हमने क्या कर लिया, डिस्कस ही कर लिया। फिर भी मैंने आपको समझाने के लिए यहाँ पर आपके नोट्स बनाने के लिए तो हमने पॉजिटिव Acceleration और नेगेटिव Acceleration इसको भी डिस्कस करेंगे। तो एवरेज Acceleration का मतलब क्या है? एवरेज Acceleration का मतलब है कि जब भी एवरेज का लफ्ज़ आ जाता है इसका मतलब क्या है, हम स्पीड में, वेलोसिटी में भी हमने एवरेज को डिस्कस कर लिया, एवरेज वेलोसिटी। इसी तरह स्पीड में हमने भी क्या कर लिया, एवरेज स्पीड को डिस्कस कर लिया। तो जब भी एवरेज का लफ्ज़ आ जाए इसका मतलब आपने टोटल, अगर एवरेज Acceleration आ गया तो उसका मतलब क्या है, टोटल चेंज इन वेलोसिटी को आपने क्या करना है, टोटल टाइम से डिवाइड कर लेना है। तो एवरेज Acceleration का मतलब क्या है, टोटल चेंज इन वेलोसिटी को आपने क्या करना है, simple total change of time से क्या करना है, डिवाइड करना है। तो जितनी वेलोसिटी में चेंज आ रही होगी मतलब टोटल चेंज इन वेलोसिटी को अपने टोटल टाइम से डिवाइड करना है, इसको हम क्या कहते हैं, एवरेज Acceleration. फिर मैंने यूनिफॉर्म Acceleration आपके साथ डिस्कस किया कि यूनिफॉर्म Acceleration का मतलब क्या है कि जब बॉडी की वेलोसिटी क्या करे, इक्वली चेंज करे with equal interval of time, उसको हम क्या कहते हैं, यूनिफॉर्म Acceleration. अब इसके साथ एक और लफ्ज़ वेरिएबल Acceleration. वेरिएबल Acceleration क्या होगा, जब बॉडी की वेलोसिटी इक्वली चेंज ना करे with equal interval of time. क्या वेरिएबल Acceleration का मतलब है कि जब बॉडी की वेलोसिटी इक्वली चेंज ना करे with equal interval of time, तब उसको हम, हम क्या कहेंगे, वेरिएबल Acceleration. तो अब जब ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट आपने नोट करना है, मैंने यूनिफॉर्म जब वेलोसिटी पढ़ाई थी, वेलोसिटी में भी मैंने आपको बताया था कि when a body is moving with uniform acceleration, वहाँ पर मैंने बताया था जब वेलोसिटी का स्पीड और वेलोसिटी का लेक्चर मैंने भी डिस्कस किया, मैंने वहाँ पर लिखा था कि when a body is moving with uniform velocity, तब क्या सिचुएशन था, अब क्या सिचुएशन होगा कि when a body is moving with uniform acceleration, जब भी बॉडी यूनिफॉर्म Acceleration के साथ मूव करेगा, यूनिफॉर्म Acceleration का मतलब क्या है कि जब बॉडी की वेलोसिटी क्या करे, इक्वली चेंज करे with equal interval of time. अभी मैंने इसको डिस्कस भी किया था यूनिफॉर्म Acceleration. तो इन जब भी बॉडी किससे मूव कर रहा होगा, यूनिफॉर्म Acceleration से मूव कर रहा होगा। तो जब यूनिफॉर्म Acceleration से मूव कर रहा होगा तब एवरेज Acceleration और इंस्टेंटेनियस Acceleration क्या होंगे, दोनों इक्वल होंगे। कब, जब बॉडी का Acceleration क्या होगा, यूनिफॉर्म, मतलब सेम, उसकी जो वेलोसिटी होगी वो इक्वली चेंज कर रही चेंज कर रही होगी with equal interval of time, तब उसको हम क्या कहेंगे, यूनिफॉर्म Acceleration. तो जब बॉडी यूनिफॉर्म Acceleration से मूव कर रहा होगा तब एवरेज Acceleration और इंस्टेंटेनियस Acceleration ये दोनों क्या हो जाते हैं, इक्वल। मतलब हर लम्हे पर आपका जो इंस्टेंटेनियस जो इंस्टेंटेनियस होगा वो किसके इक्वल होगा, एवरेज Acceleration. मतलब एवरेज Acceleration किसके इक्वल आ जाएगा, इंस्टेंटेनियस। अब किस तरह, लेट सपोज मैंने यहाँ पर एक एग्जांपल डिस्कस कर लिया। सिंपल वेलोसिटी क्या है, पहले वन मिनट में उसने जो वेलोसिटी कवर की उसने क्या था, मतलब वन मिनट में लेट सपोज जो चेंज आ रहेगा वन मिनट में, फिर वन मिनट उसमें जो वेलोसिटी कवर की वो कितना वेलोसिटी, मतलब वो जो चेंज वेलोसिटी में आया था पहले वन मिनट में, वन मिनट में जो चेंज में वेलोसिटी आया था वो कितना आया था? टू। फिर वेलोसिटी में लेट सपोज ज़ीरो और टू का डिफरेंस क्या आएगा, ज़ीरो और टू का डिफरेंस क्या आएगा? टू। मतलब पहले मिनट में चेंज ऑफ वेलोसिटी कितना होगा? टू। अब लेट सपोज इसी तरह दूसरे मिनट में हम देखते हैं, फिर अगले वन मिनट में चेंज इन वेलोसिटी कितना आ रहा है? टू। फिर अगले वन मिनट में चेंज इन वेलोसिटी कितना आ रहा है? टू। मतलब चेंज इन वेलोसिटी कितना आ रहा है? टू टू टू। वेलोसिटी क्या है, इसको हम क्या कहते हैं? यूनिफॉर्म। मतलब टाइम इंटरवल भी वन से कितना बढ़ रहा है? वन, फिर वन वन, मतलब वन में वन क्या प्लस करेंगे? टू, फिर थ्री, फिर इसी तरह फोर। मतलब टाइम भी इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम को क्या, टाइम भी इक्वल इंटरवल है और साथ में जो ये वो जो वेलोसिटी है वो भी क्या है? इक्वली चेंज हो रही है। मतलब सबका जो चेंज है वो क्या है? इक्वल है। सबका चेंज क्या है? इक्वल है। वो सब में का जो चेंज आ रहा है वो क्या आ रहा है? टू आ रहा है। तो इसमें एवरेज Acceleration किसके बराबर होगा? इंस्टेंटेनियस। किस तरह इन सब का चेंज क्या आ रहा है? टू टू टू, मतलब कितना है? थ्री है। मतलब जो अब इन तमाम को प्लस करो, two plus two plus two क्या आ जाएगा? सिक्स। इन तमाम को मैंने प्लस कर लिया, two plus two plus two क्या आ जाएगा? सिक्स। डिवाइडेड बाई कितने रकम है, मतलब कितने? Two plus two plus two. अगर आपने एवरेज लेना है तो अगर आपको टाइम गिवन नहीं था तो सिंपल नंबर गिवन थे, जितने भी नंबर गिवन है उनको तमाम को प्लस करना है और उस नंबर को काउंट कर लेना है कि कितने नंबर है उसको नीचे डिवाइड कर लेना है। Let suppose two plus two plus two कितने? थ्री। तो इसको किस पे डिवाइड करना है? थ्री पे डिवाइड करना है। तो two plus two plus two क्या हो जाएगा? सिक्स। सिक्स को किस से डिवाइड करना है? थ्री। तो थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री टू ज़ा सिक्स। अब देखना एवरेज Acceleration भी क्या आ गया? टू मीटर पर सेकेंड, और इंस्टेंटेनियस Acceleration भी क्या है? टू मीटर। मतलब हर लम्हा जो Acceleration चेंज हो रहा है हम चेक कर रहे हैं ना, हर लम्हा इंस्टेंट, इंस्टेंट का मतलब क्या है? हर लम्हा जब हम Acceleration को देख कर रहे हैं, देख रहे हैं वो कितना चेंज हो रहा है? टू टू। मतलब हर इंस्टेंट पर, हर लम्हे पर Acceleration क्या है? टू मीटर पर सेकेंड। और अगर आप इन सब लम्हों का मतलब एवरेज निकालोगे तो एवरेज जब आएगा तो वो कितना आ रहा है? वो भी कितना आ रहा है? टू मीटर पर सेकेंड। तो एवरेज भी कितना आ रहा है? टू मीटर पर सेकेंड। और इंस्टेंटेनियस भी क्या आ रहा है? Two, sorry two metre per second नहीं, two metre per second square. Acceleration का यूनिट क्या है? मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। यहाँ पर भी क्या होगा? Two metre per second square. सही है। तो एवरेज और इंस्टेंटेनियस Acceleration दोनों क्या हो जाएंगे? इक्वल। अब पॉजिटिव Acceleration, अब मैंने आपको अभी बता दिया कि पॉजिटिव Acceleration कब होगा, जब बॉडी की वेलोसिटी क्या होगी? इंक्रीज कर रही होगी, तो Acceleration क्या होगा? पॉजिटिव। और इस केस में हम कहते हैं कि वेलोसिटी मतलब Acceleration और वेलोसिटी दोनों आपस में क्या थे? पैरेलल। जब वेलोसिटी और Acceleration आपस दोनों में पैरेलल होंगे, मतलब वेलोसिटी भी, वेलोसिटी और Acceleration दोनों आपस में पैरेलल होंगे, तो वेलोसिटी मतलब उस बॉडी की Acceleration क्या होगा? Acceleration पॉजिटिव होगा और वेलोसिटी क्या करेगी? इंक्रीज करेगी। अब पॉजिटिव Acceleration का समझ आ गया, मतलब जब भी बॉडी की वेलोसिटी इंक्रीज करेगी तब Acceleration क्या होगा? पॉजिटिव होगा। ये Acceleration क्या होगा? पॉजिटिव।
अगर नेगेटिव Acceleration को हम कब कहते हैं, जब भी, भी किसी भी बॉडी की क्या जो किसी भी बॉडी के मतलब क्या करे, स्पीड डिक्रीज करे या किसी भी बॉडी की वेलोसिटी को क्या करे, डिक्रीज करे, तो उसको हम उस Acceleration को हम क्या कहते हैं, नेगेटिव Acceleration। क्या कहते हैं, नेगेटिव Acceleration। मतलब नेगेटिव Acceleration किस तरह होगा, जब भी किसी भी बॉडी का स्पीड को क्या हो जाए, स्पीड क्या हो जाए, डिक्रीज हो जाए, स्पीड क्या हो जाए, डिक्रीज हो जाए, तो Acceleration क्या होगा, नेगेटिव होगा। Acceleration क्या होगा, नेगेटिव। किस तरह नेगेटिव का होगा, तो इस केस में जो बॉडी की वेलोसिटी अगर वो स्पेसिफिक डायरेक्शन में था, सर्कल में नहीं था, मतलब स्पेसिफिक डायरेक्शन में था, तो फिर हम स्पीड की जगह किसको कंसिडर करेंगे, वेलोसिटी, क्योंकि वेलोसिटी क्या है, एक वेक्टर क्वांटिटी है। जब वेलोसिटी में हम क्या कवर करते हैं, डिस्प्लेसमेंट, और स्पीड में हम क्या कवर करते हैं, डिस्टेंस, मतलब स्पीड में हम कवर करते हैं डिस्टेंस को पर यूनिट टाइम, और इसी तरह वेलोसिटी में हम क्या कवर करते हैं, डिस्प्लेसमेंट कवर करते हैं पर यूनिट टाइम। तो जब नेगेटिव Acceleration का मतलब क्या है, वहाँ पर वेलोसिटी और Acceleration दोनों आपस में क्या होंगे, एंटी पैरेलल। जब वेलोसिटी और Acceleration दोनों आपस में क्या होंगे, एंटी पैरेलल, तब Acceleration क्या होगा, नेगेटिव, और उसी बॉडी की वेलोसिटी क्या करेगी, डिक्रीज, या वेलोसिटी की जगह आप क्या लिख सकते हो, स्पीड भी लिख सकते हो। स्पीड क्या करेगी, डिक्रीज। जाहिर सी बात है वो क्या करेगा, जब ब्रेक अप्लाई करेगा तो स्पीड क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। तो हम कह सकते हैं कि स्पीड जब डिक्रीज करे या जब अगर वो स्पेसिफिक डायरेक्शन में था तो हम कह सकते हैं कि वेलोसिटी डिक्रीज। तो आपने स्पीड और वेलोसिटी में कंफ्यूज नहीं होना है। स्पीड और वेलोसिटी में फ़र्क क्या है कि स्पीड में हम क्या कवर करते हैं, डिस्टेंस, वो स्केलर क्वांटिटी है, और वेलोसिटी क्या है, वेक्टर क्वांटिटी है। उसमें हम एक ख़ास डायरेक्शन में क्या कवर करते हैं, किसी भी डिस्टेंस को, डिस्प्लेसमेंट को क्या करते हैं, पर यूनिट टाइम में कवर करते हैं ख़ास डायरेक्शन में। तो स्पीड और वेलोसिटी का लेक्चर मैंने पहले भी दिया है बहुत ही डिटेल से, तो अगर आपने वो नहीं देखा तो उसको भी लाजमी देखें। अब यहाँ पर मैंने एक नोट लिखा है कि acceleration, change in velocity, force and impulse are always in same direction. ये तमाम तमाम सबसे पहले क्या है कि Acceleration और इसके साथ चेंज इन वेलोसिटी। Acceleration को हम किससे डिनोट करते हैं, ए से, यहाँ पर मैं लिख लेता हूँ ए, और इसी तरह चेंज इन वेलोसिटी का मतलब क्या है, सिंपल चेंज इन वेलोसिटी। और फिर मैंने क्या लिखा है, फोर्स, फोर्स को मैं यहाँ पर लिख लेता हूँ। ये सारे क्या है, वेक्टर क्वांटिटी, फोर्स भी क्या है, वेक्टर क्वांटिटी, और साथ में इम्पल्स एंड इम्पल्स, इम्पल्स को हम किससे जाहिर करते हैं, आई से। तो ये तमाम क्या होंगे, ये तमाम एक ही डायरेक्शन में होते हैं। इन तमाम का डायरेक्शन अगर फोर्स क्या होगा, Acceleration के डायरेक्शन में होगा, मतलब अगर फोर्स, तो ये तमाम क्या होंगे, अगर फोर्स इस डायरेक्शन में था तो उस बॉडी में Acceleration भी इसी डायरेक्शन में प्रोड्यूस होगा। उसी बॉडी के अगर मतलब क्या होगा, तो जब वो एक्सेलरेट करेगा ना, मतलब फोर्स बढ़ेगा ना, जब उस, उस पर आप फोर्स लगाओगे ना तो उसमें Acceleration प्रोड्यूस होगा। Acceleration प्रोड्यूस का मतलब क्या है, वहाँ पर Acceleration मतलब क्या होगा, बढ़ जाएगा। जब Acceleration बढ़ जाएगा, जब Acceleration इंक्रीज करेगा तो मतलब क्या होगा, वेलोसिटी की डायरेक्शन, चेंज इन वेलोसिटी का डायरेक्शन भी क्या होगा, जहाँ पर फोर्स लग रहा होगा, मतलब जहाँ पर क्या होगा, Acceleration. और इम्पल्स हम आगे पढ़ेंगे डिटेल से, और इम्पल्स का डायरेक्शन भी वही होगा जहाँ पर फोर्स, Acceleration और चेंज इन वेलोसिटी होगा। तो चेंज इन वेलोसिटी का मैंने डायरेक्शन आपको पहले भी बताया था कि वेलोसिटी का जो वेलोसिटी का डायरेक्शन है वो Acceleration की डायरेक्शन में हो भी सकता है और Acceleration की डायरेक्शन में नहीं भी हो सकता है। अभी मैंने आपको बता दिया, तो आपको उसको आपने क्या करना है, जहन में बिठा देना है। तो ये तमाम फोर्स, Acceleration और चेंज इन वेलोसिटी और इम्पल्स ये सारे एक ही डायरेक्शन में थे। जहाँ पर फोर्स लग रहा होगा तो उसी डायरेक्शन में Acceleration होगा, उसी डायरेक्शन में क्या होगा, चेंज इन वेलोसिटी, और उसी डायरेक्शन में क्या होगा, इम्पल्स, इम्पल्स होगा। सही है। फिर हम नेगेटिव Acceleration को क्या कहते हैं, नेगेटिव Acceleration को हम डी एक्सेलरेशन भी कहते हैं। नेगेटिव Acceleration को हम डी एक्सेलरेशन भी कहते हैं और उसका दूसरा नाम रिटार्डेशन। नेगेटिव Acceleration को हम क्या कहते हैं, डी एक्सेलरेशन भी कहते हैं और रिटार्डेशन भी कहते हैं। नेगेटिव Acceleration का मतलब क्या है, जब भी बॉडी की स्पीड क्या हो जाए, डिक्रीज हो जाए। जब आप कार में बैठते हो, जब कार को आप एक्सेलरेट करते हो तो जाहिर सी बात है उसकी वेलोसिटी क्या हो जाएगी, इंक्रीज होगी, मतलब Acceleration क्या होगा, पॉजिटिव। जब आप कार को अचानक ब्रेक लगाते हो तब वहाँ पर उसकी स्पीड क्या हो जाती है, डिक्रीज हो जाती है, या उसकी वेलोसिटी क्या हो जाती है, डिक्रीज होती है अगर स्पेसिफिक डायरेक्शन में था। तो जब वेलोसिटी डिक्रीज होगी तो सिंपल उसको हम क्या कहते हैं, नेगेटिव। जब वेलोसिटी डिक्रीज होगी तो Acceleration क्या होगा, Acceleration नेगेटिव होगा जब वेलोसिटी डिक्रीज होती है। तो सिंपल उसको हम क्या नाम देते हैं, डी एक्सेलरेशन का नाम भी देते हैं और उसको रिटार्डेशन भी कहते हैं। तो ये Acceleration के रिलेटेड, Acceleration से रिलेटेड जो भी टॉपिक था, कंटेंट था, उसको हमने क्या कर लिया, ऑलमोस्ट Acceleration से रिलेटेड हर पॉइंट, हर कंसेप्ट को हमने क्या कर लिया, कवर कर लिया। तो अगर फिर भी आपको Acceleration से रिलेटेड कोई भी मतलब पॉइंट मिसिंग हो या फिर भी आपने, आपको कोई भी पॉइंट समझ नहीं आया तो आप कमेंट सेक्शन में भी पूछ सकते हो। तो इन अपने चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना है, चैनल को लाइक भी कर देना है और साथ में अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करना है। तो इंशाल्लाह इसके बाद हम, अ, अ, जो डिस वेलोसिटी टाइम ग्राफ को पढ़ेंगे, फिर साथ में और लेक्चर भी कवर करेंगे। तो अगर आप टिल देन अल्लाह हाफिज़, अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर दिया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे। तो अगर कोई भी पॉइंट आपको समझ नहीं आया तो पॉइंट आप कमेंट सेक्शन में भी पूछ सकते हैं। तो टिल देन अल्लाह हाफिज़। आप इस लेक्चर को मतलब हर मतलब जो भी competitive exam के लिए आप तैयारी कर रहे हो या एपीएससी बोर्ड एग्ज़ाम के लिए आप तैयारी कर रहे हो या कोई भी दूसरा वर्बली आप तैयारी कर रहे हो, तो ये लेक्चर आपको हर लिहाज में आपको क्या करेगा, हेल्प करेगा। क्योंकि Acceleration से रिलेटेड मैंने तमाम के तमाम कंटेंट, जो तमाम के तमाम पॉइंट्स थे Acceleration, इससे अलावा Acceleration से रिलेटेड कोई भी पॉइंट मेरे ख्याल में नहीं रहे होगा, नहीं रह गया होगा। मतलब हंड्रेड परसेंट मैंने क्या कर लिया, कवर कर लिया। अगर कोई भी पॉइंट रह गया तो मतलब वो इतना आप भी मतलब कमेंट सेक्शन में बता सकते हो, मगर मैंने हंड्रेड परसेंट Acceleration से रिलेटेड तमाम तर पॉइंट क्या कर लिए, डिस्कस कर लिए। तो टिल देन अल्लाह हाफिज़, इंशाल्लाह फिर नेक्स्ट लेक्चर में मिलते हैं।